हेलो दोस्तों, मैं Saurabhmalik1 आप सभी का टॉपिक स्टडी में स्वागत करता हूं। दोस्तों आज मैथ की वीडियो में हम देखने वाले हैं मैथ का एक बहुत ही important chapter boat and stream का पार्ट टू। इससे पहले पार्ट वन मैंने अपलोड किया था, अगर आपने वो नहीं देखा है तो उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, वहां से जाके आप उसको देख लेना। ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट रहेगी, इसमें मैं आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और उनकी short trick बताने वाला हूं, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करिएगा, अपने दोस्तों को शेयर करिएगा फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप्स में, ताकि दूसरे स्टूडेंट की भी हेल्प होती रहे। और अगर आप चाहते हैं सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन लेना तो नीचे रेड कलर के बटन को दबा करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। और देखिए दोस्तों, इससे पहले मैं जितनी भी मैथ की वीडियो अपलोड कर चुका हूं उनकी मैंने सेपरेट playlist बना के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया है, वहां से जाके आप वो सारे वीडियोस देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, एक व्यक्ति धारा की दिशा में 15 किलोमीटर प्रति घंटा और धारा की विपरीत दिशा में 9 किलोमीटर प्रति घंटा से नाव चला सकता है। स्थिर पानी में नाव की गति क्या होगी? यानी कि आपको नाव की चाल बतानी है, ठीक है। और आपको दिया क्या गया है, डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम। देखिए इससे पहले पार्ट में मैं आपको बिल्कुल बेसिक से समझाई थी ये चीज़ें। अगर आपको इन कुछ भी क्वेश्चन में समझने में प्रॉब्लम आती है तो पहले पार्ट को जा करके देख लीजिए, उससे सारी चीज़ें क्लियर हो जाएगी। उसके बाद आप इस पार्ट को देखिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे सबसे पहले डाउन स्ट्रीम को समझ लेते हैं। जब आ, पानी की दिशा में, यानी कि जिस दिशा में आपका पानी मूव कर रहा होगा उसी दिशा में नाव जाती है तो उसको बोलते हैं आपका डाउन स्ट्रीम। तो यहाँ पे धारा की दिशा में 15 किलोमीटर प्रति घंटा है एक व्यक्ति, यानी कि व्यक्ति को मान लीजिए आप नाव है, ठीक है। तो वो व्यक्ति जो जा रहा है नाव को लेकर के, वो 15 किलोमीटर प्रति घंटा जा रहा है धारा की दिशा में, ठीक है। तो डाउन स्ट्रीम की चाल कितनी हो गई, 15 किलोमीटर प्रति घंटा। और धारा के विपरीत दिशा में 9 किलोमीटर प्रति घंटा है, यानी कि धारा अगर इस दिशा में जा रही थी तो आपकी नाव इस दिशा में जा रही है, तो अप स्ट्रीम की जो चाल है वो आपकी 9 किलोमीटर प्रति घंटा है। दोस्तों एक बहुत ही आसान सा फॉर्मूला होता है नाव की चाल निकालने के लिए। अगर आपको डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम पता है तो दोनों को प्लस कर लीजिए, बस आपको दोनों को down stream plus up stream को दोनों को प्लस करना है, 2 से डिवाइड करना है और कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ क्वेश्चन में मिल गई थी, दोनों को प्लस करेंगे, 5 और 9 कितना हो जाएगा आपका 24, और 24 को 2 से भाग कर देंगे तो 12 किलोमीटर प्रति घंटा आपका आंसर आ जाएगा। मान लीजिए यहीं पे पूछा जाता कि पानी की चाल, पानी की जैसे यहाँ पे पूछा है नाव की चाल की गति कितनी होगी, यहाँ पे पूछ लिया जाता है कि पानी की चाल कितनी होगी, तो पानी की चाल में डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम का माइनस कर लेते हैं, बस इतना डिफरेंस होता है उसमें आपका। इसमें तो डी प्लस यू था, इस उसमें हो जाएगा डी माइनस यू अपॉन में 2, ठीक है, बस उसमें इतना डिफरेंस आता है। अभी बहुत सारे क्वेश्चंस मैंने कल भी कराए थे और अभी भी कराऊंगा तो और अच्छे से क्लियर होएगी चीज़ें। अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट लगता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ लीजिएगा, ठीक है। और मैं अपना फेसबुक, इंस्टाग्राम सब कुछ आपको वीडियो के एंड में बताऊंगा। अगर कहीं पे भी आपको प्रॉब्लम आती है तो वहाँ पे जाके भी आप क्वेश्चंस पूछ सकते हैं।
चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों आपका, इसमें बोला जा रहा है कि एक व्यक्ति स्थिर पानी में चार किलोमीटर, चार किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से तैर सकता है, ठीक है। यदि पानी की गति दो किलोमीटर प्रति घंटा है तो उसी, उसे धारा की विपरीत दिशा में दस किलोमीटर तैरने में कितना समय लगेगा। तो ये भी बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, सारी चीज़ें आपको क्वेश्चन में दे दी गई है। यहाँ पे देखिए एक व्यक्ति स्थिर पानी में, अब जो स्थिर पानी में एक व्यक्ति तैरता है, आप मान लीजिए कि वो boat ही तैर रही है, ठीक है, तो उसको जब भी हम लिखते हैं boat की चाल तो उसको लिखते हैं हम एक्स, क्योंकि हर बार ये नहीं लिखेंगे boat की चाल boat की चाल, क्योंकि वो बहुत लंबा होता है। तो मैंने boat की चाल को तो एक्स मान लिया है हमेशा हर एक क्वेश्चन में, और जो पानी की चाल होती है उसको वाई मान लिया, ठीक है। तो boat की चाल आपको मिल गई एक्स कितनी, चार किलोमीटर प्रति घंटा, तो ये आपने यहाँ पे लिख लिया। उसके बाद आपको पानी की चाल, पानी की गति दो किलोमीटर प्रति घंटा है, तो ये आपने वाई, मैंने अभी बताया था पानी की चाल को वाई मान लेंगे, क्योंकि बार बार ये नहीं लिखेंगे ना पानी की चाल या पानी की गति, तो उसको हमने वाई लिख लिया और वाई को हमने टू किलोमीटर प्रति घंटा यहाँ पे लिख लिया। देखिए अब करना क्या है आपको, तो उसे धारा के विपरीत दिशा में दस किलोमीटर तैरने में कितना समय लगेगा। अब देखिए धारा अगर आपकी इस दिशा में जा रही है और ये डिस्टेंस है दस किलोमीटर की, और इससे के विपरीत आने में उसको कितना समय लगेगा, तो विपरीत आने में उसको चाल कौन सी चाहिएगी, आप खुद सोचिए। अगर वो विपरीत आएगा तो उसे अप stream की चाल चाहिएगी, यानी कि अप stream की चाल निकालने के लिए क्या करते हैं दोस्तों, कुछ नहीं करते, इन दोनों का डिफरेंस लेते हैं। अगर डाउन stream की चाल निकालने के लिए बोला जाता तो दोनों को प्लस करते और अप stream की चाल में दोनों को माइनस करेंगे, तो अप stream की चाल कितनी हो जाएगी, चार माइनस दो, तो दो किलोमीटर प्रति घंटा आपकी अप stream की चाल हो जाएगी, ठीक है, समझ में आ गया। अब ये अप stream में कवर कितना करना है इसको, दस किलोमीटर, तो दस किलोमीटर को कवर करने में कितना समय लगेगा, दस को दो से भाग कर देंगे तो पाँच घंटे लग जाएंगे इसको, इस डिस्टेंस को कवर करने में। दोस्तों जो मुझे लग रहा है अगर कोई भी स्टूडेंट इस वीडियो को पहली बार देख रहा होगा तो शायद उसे समझने में थोड़ी सी प्रॉब्लम हो रही होगी, तो इसलिए बोल रहा हूँ कि इससे पहले पार्ट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, क्योंकि मैंने सारी चीज़ें आपको X Y up stream down stream कैसे निकलती है सारी चीज़ें मैंने वहाँ पे बता रखी है। वो पार्ट बहुत ही बेसिक और बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उसको जरूर देख लीजिएगा, चाहे बाद में देखिए चाहे अभी देखिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। एक क्वेश्चन और देखिए यहाँ पे उसी तरीके का है, बस थोड़ा थोड़ा सा चेंज होता है, क्वेश्चन वही रहते हैं, ठीक है। यहाँ पे ज़्यादातर आपको डाउन stream, अप stream या फिर नाव की चाल या धारा की चाल ही निकालने के लिए दिया जाता है और बाकी कुछ नहीं दिया जाता। कुछ और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो इस वीडियो के एंड में जाते जाते आपको मिल जाएंगे। इस क्वेश्चन में बोला जा रहा है कि एक नाव धारा की दिशा में 20 किलोमीटर की दूरी दो घंटे में तय करती है। धारा की दिशा में, यानी कि अगर धारा इस दिशा में है तो नाव भी इस दिशा में जा रही होगी, तो दोनों को क्या बोलेंगे हम, जब दोनों एक ही दिशा में जाएंगे, आपका डाउन stream, ठीक है। फिर और, और लगा के बोला जा रहा है और धारा के विपरीत दिशा में वही दूरी को पाँच घंटे में तय किया जा रहा है, यानी कि जब इसी दूरी को हम अपोजिट डायरेक्शन में आके कवर करते हैं तो पाँच घंटे लगते हैं। तो दूरी कितनी है, बीस किलोमीटर, तो बीस किलोमीटर को अप stream जाने में पाँच घंटे लगते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले आप डाउन stream और अप stream की चाल निकाल लीजिए। डाउन stream की चाल कैसे निकालेंगे भाई, 20 किलोमीटर की दूरी को तय करने में दो घंटे लग रहे हैं, तो इसका मतलब 20 को दो से भाग कर देंगे तो इसका मतलब डाउन stream में जाने में आपको 10 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल लगती है, ठीक है। और अप stream आने में उसी दूरी को 20 किलोमीटर को आने में, यानी कि ये दूरी थी आपकी 20 किलोमीटर, और इसको विपरीत दिशा में आने में कितने लगते हैं, पाँच घंटे। तो 20 किलोमीटर को पाँच घंटे से कवर करेंगे तो कितना हो जाएगा, यानी कि एक घंटे में कितना जाएगा, चार किलोमीटर, यानी कि विपरीत दिशा में आने में आपको चार किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से जाना होता है। तो आपको डाउन stream मिल गई, अप stream मिल गई। पूछा क्या जा रहा है, पूछा जा रहा है कि स्थिर पानी में नौका यानी कि नाव की गति क्या होगी। तो यहाँ पे दोस्तों मैं अभी आपको सबसे पहले क्वेश्चन में बताया था, जब भी नाव की चाल निकालते हैं तो D plus U यानी कि down stream plus up stream को दोनों को प्लस करके टू से डिवाइड कर देते हैं। और जब भी आपको पानी की चाल निकालनी होती है तो डाउन stream और अप stream को माइनस करके टू से भाग कर देते हैं, ठीक है। तो 10 प्लस चार कितना हो जाएगा, चौदह, और दो को दो से भाग कर देंगे तो चौदह को दो से भाग करेंगे तो कितना आ जाएगा आपका सात किलोमीटर प्रति घंटा। तो यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ रहे होंगे, ठीक है। चलिए थोड़ा सा अपना लेवल बढ़ाते हैं अभी, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन में बोला जा रहा है, एक स्टीमर एक बंदरगाह से दूसरे बंदरगाह धारा की दिशा में चार घंटे में पहुंचता है तथा इतनी ही दूरी धारा के विपरीत पाँच घंटे में करता है। यदि धारा का वेग दो किलोमीटर प्रति घंटा हो तो दोनों बंदरगाहों के बीच की दूरी कितनी होगी। अब देखिए ये चीज़ें तो मैं आपको बता चुका हूँ कि धारा की दिशा के, धारा की चाल कैसे निकालते हैं, ठीक है, मतलब और boat की चाल कैसे निकालते हैं, डाउन stream कैसे निकालते हैं, अप stream कैसे निकालते हैं, ये सारी चीज़ें बता चुका हूँ। अब इन चीज़ों से ही मिला के डिस्टेंस कैसे निकालते हैं उस चीज़ को सीख लेते हैं, ठीक है। उन्हीं चीज़ों को मिला के करेंगे, कोई भी एक्स्ट्रा फॉर्मूला यूज नहीं करेंगे जो बाहर से आपको अलग से याद करना पड़ेगा। देखिए यहाँ पे बोला जा रहा है एक स्ट्रीमर है, मान लीजिए कोई स्ट्रीमर है, एक boat चला रहा है, एक boat जा रही है। अब boat को ही समझिए क्योंकि boat एंड stream चैप्टर पढ़ रहे हैं, तो आप यहाँ पे कोई तैराक बोला जाए, कोई स्ट्रीमर बोला जाए, आपको हमेशा सोचना है कि वो boat ही जा रही है, ठीक है। तो एक बंदरगाह से दूसरे बंदरगाह, यानी कि मान लेते हैं एक बंदरगाह से दूसरा बंदरगाह ये हो जाएगा, इन दोनों के बीच में की दूरी हमें निकालनी है। यहाँ पे बोला जा रहा है कि एक बंदरगाह से दूसरे बंदरगाह तक दिशा में जाने, यानी कि उधारा की दिशा में जाने में चार घंटे लगते हैं। मान लीजिए इसमें आपकी पानी की डायरेक्शन ये वाली है और इसी दिशा में जाने में आपको डाउन stream जाने में चार घंटे लगते हैं, तो आपको डाउन stream के कितने मिल गए, चार घंटे लगते हैं, ठीक है, टाइम मिल गया यानी कि। फिर यहाँ पे बोला जा रहा है तथा सॉरी तथा इतनी ही दूरी धारा के विपरीत में पाँच घंटे में तय की जाती है, और जब विपरीत आते हैं तो उतनी ही दूरी को पाँच घंटे में तय किया जाता है, ठीक है दोस्तों। ठीक है, यहाँ तक बताइए सारी चीज़ें समझ में आ गई क्या? अभी तक कुछ एक्स्ट्रा बताया नहीं है, जितना क्वेश्चन में था उतना ही बताया। भाई दो बंदरगाह है ए बी, यहाँ पे बोला जा रहा है बंदरगाह मतलब ए से बी तक जाने में यानी कि धारा की दिशा में जाने में चार घंटे लगते हैं और विपरीत आने में पाँच घंटे लगते हैं, ठीक है। और बोला जा रहा है धारा का वेग कितना है, दो किलोमीटर प्रति घंटा। अगर पानी की चाल जो है ये दो किलोमीटर प्रति घंटा है तो दोनों बंदरगाहों के बीच की दूरी बतानी। दोस्तों आपको पानी का जो चाल बताई गई है उसको हम क्या लिखते हैं, वाई। पानी की चाल को क्या बोलते हैं, वाई बोलते हैं। तो वाई का फॉर्मूला क्या होता है, डी माइनस यू, यानी कि down stream minus up stream, ठीक है, और अपॉन में टू, यही तो होता है ना, अभी ऊपर यही करके आए थे हम। अब ये देखिए आप कि हमें वाई पता है, ठीक है, और डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम का टाइम पता है, ठीक है। तो टाइम पता है तो इसका मतलब हम डिस्टेंस तो सेम है, ए से बी तक के बीच की डिस्टेंस तो सेम रहेगी। अगर मैं डिस्टेंस को एक्स मान लूँ तो कोई दिक्कत तो नहीं है ना, क्योंकि डिस्टेंस चेंज नहीं हुई है। जब ए से बी तक जाएंगे और बी से ए तक आएंगे तो डिस्टेंस दोनों बार सेम रहेगी, बट टाइम चेंज हो जाएगा। टाइम चेंज किसकी वजह से होगा, जब धारा की दिशा में जाएंगे तो टाइम कम लगता है भाई, ऑब्वियसली बात है, और जब धारा की दूसरी दिशा में आएंगे, विपरीत दिशा में आएंगे तो टाइम ज़्यादा लगेगा, इसलिए टाइम आपका चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे वाई बराबर डी माइनस यू अपॉन में टू होता है। अब डी को मैं क्या लिख सकता हूँ, क्योंकि इस वाली मैं मुझे क्या निकालनी है, चाल निकालनी है, क्योंकि चाल नहीं पता है, स्पीड नहीं पता है। तो डाउन स्ट्रीम की चाल को मैं कैसे लिख सकता हूँ, एक्स अपॉन में फोर, ठीक है, और यहाँ पे माइनस और इसे अप स्ट्रीम की चाल को मैं क्या लिख सकता हूँ, एक्स, क्योंकि डिस्टेंस तो वही है, अपॉन में फाइव। तो ये हो गई आपकी चाल दोनों, और इसको टू से डिवाइड कर देंगे तो एक्स अपॉन में फोर माइनस एक्स अपॉन में फाइव अपॉन में टू, ये आपका हो गया। समझ में आ गया इतनी चीज़ें आपकी, ठीक है। अब देखिए इसको सोल्व कर लेते हैं, ऊपर वाले को सोल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, चार और पाँच का एलसीएम बीस आ जाएगा, तो कितना हो जाएगा five x minus four x upon में ट्वेंटी अपॉन में ट्वेंटी। तो इनकी क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेंगे दोस्तों इस तरीके से। तो क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका यहाँ पे आ, इसका ये तो माइनस हो जाएगा ऊपर का, तो ऊपर का फाइव एक्स में से फोर एक्स जाके ऊपर एक्स बच जाएगा, ठीक है, और ये आपका टू ऊपर चला जाएगा इसके पास, तो चालीस हो जाएगा। तो यहाँ पे टू इक्वल किसका हो जाएगा, एक्स अपॉन फोर्टी का, तो एक्स की वैल्यू आपकी कितनी आ जाएगी, अस्सी किलोमीटर। यानी कि जो हमने एक्स माना था, ये वाले डिस्टेंस हमने क्या मानी थी, एक्स मानी थी पूरी की पूरी, तो कितनी आई, अस्सी किलोमीटर आ गई। यही आपका राइट आंसर हो जाएगा। आशा करता हूँ कि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा। एक बार और फिर से मैं समझा देता हूँ, क्योंकि थोड़ा सा टाइम जरूर लगेगा। जिनकी समझ में आ गया बहुत अच्छी बात है, जिनकी समझ में नहीं आया शायद दोबारा से मैं उनको अच्छे से समझ में आ जाएगा अगर कहीं पे डाउट होगा। दोस्तों एक दो बंदरगाह है, उनके बीच की दूरी यह है। यहाँ पे एक धारा की दिशा में जाने में तो चार घंटे लगते हैं और विपरीत दिशा में आने में पाँच घंटे लगते हैं, ठीक है। अब इनके बीच की दूरी जो भी होगी हमने एक्स मान लिया, भाई दूरी चेंज तो नहीं होगी ना, जाने में भी उतनी रहेगी और आने में भी उतनी रहेगी, तो मैंने एक्स मान लिया। मुझे धारा की चाल पता है, धारा की चाल का यानी कि वाई पता है मुझे। वाई का फॉर्मूला क्या होता है, अगर मेरे को धारा की चाल निकालनी होगी तो क्या करता क्या करता हूँ मैं, down stream minus up stream upon में टू। अब मुझे धारा की चाल पता है, down stream minus up stream minus मतलब अपॉन टू मैं कर लेता हूँ, तो डाउन स्ट्रीम की चाल क्या हो जाएगी, डाउन स्ट्रीम की अगर चाल मैं निकालूंगा, क्योंकि मुझे टाइम तो पता है भाई, अगर मेरे को डिस्टेंस पता चल जाए और मैं उस डिस्टेंस को टाइम से भाग कर दूं, क्योंकि देखिए स्पीड का फॉर्मूला क्या होता है, डिस्टेंस अपॉन में टाइम।
ठीक है, स्पीड का फॉर्मूला। तो यहाँ पे डाउन stream और अप stream की स्पीड मेरे को निकालनी है, तो मतलब दोनों के बीच की जो दूरी रहेगी वो तो एक्स ही रहेगी ना, मैंने एक्स मान लिया तो यहाँ पे एक्स अपॉन में फोर और आपका माइनस एक्स अपॉन में फाइव। तो बस अब इसको यहाँ से सोल्व कर लीजिएगा। अगर ये चीज़ आपको समझ में आ गई है तो पूरा आगे का तो आपको बस कैलकुलेशन करनी है। I hope कि आपको ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, एक नाव धारा के अनुकूल यानी कि धारा के अनुकूल धारा की दिशा में 10 किलोमीटर दूरी करने में 2 घंटे लेती है तथा धारा के विपरीत इतनी ही दूरी 5 घंटे में लेती है। यदि धारा के वेग 1.5 किलोमीटर प्रति घंटा हो तो शांत जल में नाव का वेग कितना होगा। देखिए दोस्तों, धारा के अनुकूल 10 किलोमीटर जाने में 2 घंटे लेती है, तो इसका मतलब डाउन stream की स्पीड कितनी आ जाएगी आपको भाई, धारा के वेग मतलब धारा की दिशा में जाने में 10 किलोमीटर को 10 किलोमीटर की दूरी 2 घंटे में तय होती है, तो एक घंटे में कितना जाएगा 5 किलोमीटर, यानी कि डाउन stream में जाने में आपकी कितनी हो जाएगी 5 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल। फिर अप stream में आने में 10 से आ, 10 को आप 5 से डिवाइड कर देंगे, क्योंकि अप stream आने में 5 घंटे लगते हैं, तो 10 को आप 5 से डिवाइड करेंगे तो कितना हो जाएगा 2 किलोमीटर प्रति घंटा आपकी अप stream आ जाएगी। पूछा क्या जा रहा है, शांत जल में नाव का वेग, यानी कि आपको स्पीड ऑफ boat निकालनी है। तो स्पीड ऑफ boat के लिए हम क्या करते हैं, डाउन stream और अप stream को दोनों को प्लस करके 2 से भाग कर देते हैं। तो 5 और प्लस 2 कितना हो जाएगा आपका 7, और 7 को 2 से भाग करेंगे तो 3.5 kilometre per hour is the right answer. आशा करता हूं कि ये क्वेश्चन भी आपको समझ में आ गया होगा। तो बहुत ही सिंपल था, इसी टाइप का क्वेश्चन ऊपर भी हम करके आए हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देख लेते हैं दोस्तों। एक क्वेश्चन और है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग से समझिएगा, बिल्कुल समझ में आ जाएगा जैसे जैसे मैं बताता जाऊंगा। यहाँ पे बोला जा रहा है दो नाव ए और बी 108 किलोमीटर दूर दो स्थानों से एक दूसरे की तरफ चलती है। भाई ए और बी दो मतलब दो नाव है, ए ये वाली है और बी ये वाली है, इनके बीच की दूरी 108 किलोमीटर है और धारा का वेग जो है एक दिशा में होगा, इस दिशा में जा रहा है। धारा की दिशा कौन सी है, ये वाली है। ठीक है, तो अब जब दोनों दो boat ए वाली तो इस तरफ को आएगी और बी वाली इस तरफ को आएगी, आप मुझे ये बताइए कि एक तो डाउन stream रहेगी, एक अप stream रहेगी। ठीक है, क्योंकि जो धारा की दिशा में जाएगी वो तो जाएगी धारा की साथ साथ, वो तो डाउन stream हो जाएगी, और जब दूसरी boat इधर से आएगी वो रहेगी अप stream, यानी कि वो 15 किलोमीटर पर आवर आ रही है, ये 12 किलोमीटर प्रति घंटा आ रही है, ये आपको क्वेश्चन में ही बताया गया है। ठीक है, नाव की गति 12 किलोमीटर प्रति घंटा है, जो एक ही, एक ही तरफ से जा रही है, जो इधर से जा रही है वो 12 किलोमीटर प्रति घंटा जा रही है, और जो दूसरी साइड से आ रही है वो 15 किलोमीटर प्रति घंटा आ रही है। ये केवल नाव की, नाव की ही चाल है, ये मत सोचिएगा कि ये दोनों को मिला के है, ये सिर्फ केवल नाव की चाल है, शांत जल में नाव की चाल। ठीक है, अब यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, ए धारा की दिशा में चलती है और बी धारा के विपरीत दिशा चलती है, तो दोनों कितने समय बाद मिलेंगी। दोस्तों थोड़ी सी एक चीज़ समझिए आप यहाँ पे, इस पूरी 108 किलोमीटर को ही कवर करना है, कुछ एक्स्ट्रा तो इनको कवर नहीं करना। भाई अगर ये इधर से चल के आ रही है और ये इधर से चल के आ रही है तो कवर तो इनको 108 किलोमीटर ही करना है और कहीं ना कहीं ये बीच में मिलेंगे, इस डिस्टेंस को कवर करते करते कहीं ना कहीं बीच में मिलेंगे। वही आपसे पूछा गया कि कितने समय बाद मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे एक चीज़ ये समझिए आप कि मैं मान लेता हूँ कि जो धारा की चाल है वो वाई किलोमीटर पर, वाई किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है। वाई मान लेते हैं क्योंकि वाई हम मानते हैं, धारा की चाल को वाई मानते हैं। तो मुझे पता है जब वाई किलो, जब धारा की दिशा में जाती है तो डाउन stream के निकालने के लिए हम क्या करते हैं, प्लस कर देते हैं। तो डाउन stream स्पीड ये क्या हो जाएगी, 12 किलोमीटर प्रति घंटा प्लस वाई, क्योंकि दोनों को प्लस कर देते हैं। भाई यहाँ पे मुझे boat की स्पीड पता है और धारा की चाल नहीं पता है, तो दोनों को हमें प्लस कर देना है, यानी कि वाई को प्लस कर देना है, ठीक है। तो ये डाउन stream स्पीड आ जाएगी और जब अप stream ये जाएगी तो 15 में से वाई माइनस हो जाएगा, तो ये आपकी अप stream स्पीड आ जाएगी। तो अब ये अप stream और डाउन stream अगर स्पीड आपको आ गई तो यहाँ पे आपको क्या दिया गया है दोस्तों, टाइम हमें नहीं पता है, तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कितनी डिस्टेंस ये कवर करेंगे, क्योंकि डाउन stream स्पीड ये है और अप stream स्पीड ये है, 12 kilometre per hour plus Y और 15 kilometre per hour minus Y. ये आपकी डाउन stream है और ये अप stream है। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम है तो आप मुझे बताइए, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखिए कि मैं मान लेता हूँ टाइम टी, क्योंकि टाइम तो उनका चेंज नहीं होगा ना। अगर ये एक साथ इधर से चलना स्टार्ट किया और ये एक साथ इधर से चलना स्टार्ट करेंगे तो टाइम लगेगा भाई सेम। कोई टाइम ये तो नहीं कि ये पहले चल दिया था और ये बाद में चलेगा, जहाँ पे भी मिलेंगे एक सेम टाइम पे मिलेंगे। आप मुझे ये बताइए, अगर आप इधर से चलते हैं 2 बजे, ठीक है, और आपके घर मतलब आ, क्या एक एग्जांपल मैं देता हूँ आपको, मान लीजिए आपके घर से और आपके स्कूल में, आपके घर से पापा चलते हैं तुम्हारे तुम्हें लेने के लिए दो, दो बजे और आप स्कूल से चलते हैं 2 बजे, तो जहाँ पे भी मिलेंगे घड़ी में टाइम देखेंगे तो टाइम तो सेम रहेगा ना। जहाँ पे भी आप बीच में मिल जाएंगे तो घड़ी में टाइम देखेंगे टाइम तो सेम रहेगा कि जहाँ पे भी मिलेंगे, चाहे आपके पापा ज़्यादा डिस्टेंस कवर कर ले और आप कम डिस्टेंस कवर करें, बट टाइम रहेगा सेम। तो उसी चीज़ को मैं समझाना चाह रहा हूँ कि टाइम सेम रहेगा, टी हम मान लेते हैं टाइम को, तो टाइम जितने भी जितनी भी देर में मिलेंगे बट वो एक ही टाइम होगा। तो मैं मान लेता हूँ इतनी देर में उस टी में उस टाइम में ये कितना डिस्टेंस कवर कर लेगी, 12 किलोमीटर प्रति घंटा प्लस वाई, यानी कि डाउन stream में कितना डिस्टेंस कवर कर लेगी, 12 प्लस वाई और मल्टीप्लाई कर देंगे इस टी की। और ये कितना डिस्टेंस कवर करेगी जो बी की साइड से आ रही है boat, ये आपका करेगी फिफ्टीन माइनस वाई, यानी कि अप stream की चाल है और इसमें मल्टीप्लाई कर देंगे टाइम की, क्योंकि टाइम वही रहेगा सेम ही, तो दोनों के लिए टी रहेगा। और इक्वल किसके हो जाएगा 108 की, क्योंकि डिस्टेंस जो कवर करनी है वो 108 ही करनी है। थोड़ा सा लंबा हो रहा है मेरे को समझाने में, बट चीज़ें मैं सोच रहा हूँ कि समझ में आ जाए आपको। तो इस टी की भाई मल्टीप्लाई कर लीजिए इसमें twelve T plus Y T, फिर टी किस इधर करेंगे fifteen T minus Y T. अब देखिए वाई टी से वाई कट जाए, वाई टी कट जाएगा। बहुत सारे स्टूडेंट को कन्फ्यूजन हो रहा होगा कि इस टी का टी का क्या करें, जो भी हो रहा होगा, बट ये दोनों कट गया। अब आपके पास क्या बचा, ट्वेल्व टी और फिफ्टीन टी, तो कितना हो जाएगा twenty seven T. Twenty seven T किसके इक्वल हो जाएगा, एक सौ आठ के। तो एक सौ आठ के इक्वल अगर आपका ट्वेंटी सेवन टी है तो यहाँ पे टी की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक सौ आठ को आप सत्ताईस से भाग कर देंगे तो चार घंटे, चार घंटे आपका राइट आंसर आ जाएगा। यानी कि दोनों जहाँ पे मिलेंगे चार घंटे में मिलेंगे, ठीक है। अब ये चीज़ जो मैं आपको समझाई है, अगर ये समझ में आ गई तो प्लीज़ बता दीजिएगा, अगर नहीं आई है तो मेरे को कमेंट कर दीजिएगा, क्योंकि जो नेक्स्ट आपकी वीडियो आएगी मिक्स क्वेश्चन की या टेस्ट वीडियो, उसमें मैं आपको दोबारा से इस क्वेश्चन को रिपीट करा दूंगा। चलिए फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलिए दोस्तों। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है, एक नाव की चाल पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है तथा नदी की चाल, नदी जो है उसमें पानी की चाल मतलब दो किलोमीटर प्रति घंटा है। नाव किस स्थान, किसी स्थान ए से स्थान बी तक जाने व आने में कुल कितना समय लगेगी यदि दोनों के स्थानों के बीच की दूरी आठ किलोमीटर है। यानी कि आपको डिस्टेंस अब की बार दे दी गई है, आपसे टाइम पूछा कि कितना समय लेगी ये दोनों के दोनों आने में, मतलब जाने में और आने में। तो जब देखिए धारा अगर इस दिशा में है तो एक बार तो ये जाएगी डाउन stream और एक बार आएगी अप stream, ठीक है, जिसमें आपको नाव की चाल बता दी पाँच किलोमीटर प्रति घंटा है और जो धारा की चाल है वो दो किलोमीटर प्रति घंटा है। तो देख लीजिए यहाँ पे हम अप stream और डाउन stream निकाल लेते हैं सबसे पहले, क्योंकि यहाँ पे स्पीड ऑफ boat आपको दे दी गई पाँच किलोमीटर प्रति घंटा, स्पीड ऑफ stream दे दी गई दो किलोमीटर प्रति घंटा। तो डाउन stream निकालने के लिए दोनों को प्लस कर देंगे और अप stream निकालने के लिए दोनों को माइनस कर देंगे। तो पाँच और दो सात किलोमीटर प्रति घंटा और माइनस दो कर देंगे तो आपका तीन किलोमीटर प्रति घंटा आ जाएगा, ठीक है। टोटल टाइम पूछा है कि ये पानी की दिशा में जाने में और फिर वापस आने में कितना समय लेगी। तो देखिए डिस्टेंस तो आपकी आठ किलोमीटर ही रहेगी, आठ को आप एक बार तो डाउन stream पहुंचा देंगे यानी कि सात से भाग कर देंगे, और एक बार अप stream पहुंचा देंगे यानी कि आठ को कर देंगे हम तीन से भाग, तो कितना हो जाएगा चौबीस प्लस छप्पन, तो ये आपके हो जाएगा, दोनों का एलसीएम लेंगे ना इक्कीस आ जाएगा, तो चौबीस प्लस छप्पन तो यहाँ पे कितना हो जाएगा अस्सी बटे इक्कीस, तो इक्कीस से अस्सी जाएगा थ्री पॉइंट एट, यानी कि इतना टाइम आपको लग जाएगा दोनों को, दोनों ये डिस्टेंस जाने में और आने में कवर करने में, ठीक है। आशा करता हूँ कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं दोस्तों। अभी एक डिस्टेंस वाला मैंने क्वेश्चन आपको कराया था, तो उसकी अगर आपको वो समझ में नहीं आया तो उसकी ट्रिक मैं आपको बता देता हूँ। एक ट्रिक भी होती है, इसको आप याद कर लीजिएगा। मैं याद करने पे ज़्यादा विश्वास नहीं रखता हूँ, इसलिए मैं आपको ट्रिक जो होती है, जो फिर कोई भी फॉर्मूला होता है उसको सबसे एंड में बताता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, एक व्यक्ति शांत जल में पाँच किलोमीटर प्रति घंटा की गति से तैर सकता है। यदि नदी का वेग एक किलोमीटर प्रति घंटा हो तो एक स्थान से उसको जाने व वापस आने में पिछहत्तर मिनट का समय लगता है। तो उसके सॉरी उनके बीच की दूरी क्या होगी, आपको डिस्टेंस बताना है, ठीक है। तो इसमें आपको बस एक फॉर्मूला ये याद रखना है, टाइम ब्रैकेट एक्स का स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर अपॉन में टू एक्स, ठीक है। एक्स का स्क्वायर क्या रहेगा, boat की चाल, वाई क्या रहेगा आपका stream की चाल, यानी कि धारा की चाल, ठीक है। तो एक्स और वाई आप यहाँ पे समझ चुके होंगे कि क्या है। अभी पूरा चैप्टर खत्म होने वाला है और बार बार मैं आपको एक्स और वाई के बारे में बताता रहता हूँ, तो इसमें कोई कन्फ्यूजन नहीं होना चाहिए।
ठीक है, और फिर नीचे आपको टू एक्स करना है। तो यहाँ पे देखिए एक्स की चाल हमें पता है, वाई की पता है, डिस्टेंस आपको निकालना है, टाइम भी आपको पता है, पिछहत्तर मिनट दे रखी है, तो कुछ भी नहीं बचा, सब कुछ रख दीजिए डायरेक्ट। तो डी निकालने के लिए आपको क्या करना है, पिछहत्तर मिनट दिए है दोस्तों और सब कुछ है किलोमीटर प्रति घंटा में, तो पिछहत्तर मिनट को भी हम घंटे में बदल लेंगे। जब भी हमें मिनट को घंटे में बदलना होता है तो उसको साठ से भाग करते हैं। जहाँ पे भी आपको पूरा time and work, sorry time speed distance और पूरा boat and stream, जहाँ पे भी आपको टाइम मिनट में दिया होगा उसको घंटे में बदल लीजिएगा, ठीक है। तो घंटे में बदलने के लिए आप क्या करेंगे, साठ से डिवाइड कर देंगे, तो पिछहत्तर बटे साठ। फिर यहाँ पे पाँच किलोमीटर प्रति घंटा आपकी boat की चाल है, तो पाँच का स्क्वायर माइनस एक का स्क्वायर कर लेंगे क्योंकि ये आपकी धारा की चाल है, अपॉन में टू मल्टीप्लाई फाइव क्योंकि यहाँ पे एक्स की वैल्यू लेनी है, यानी कि boat की चाल लेनी है। बस ये आपका हो गया, इसको सोल्व कर लीजिए। ये पूरा का पूरा आपका फॉर्मूला है, इसको सोल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा दोस्तों, इसको सोल्व करने पे आपका आता है पंद्रह चौका साठ, ये कट जाएगा, और पंद्रह पंजे पिचहत्तर, तो पाँच बटे चार तो ये हो गया मल्टीप्लाई। यहाँ पे देखिए पाँच पंजे पच्चीस माइनस एक तो चौबीस बटे पाँच दूनी दस, तो चौबीस बटे दस ये हो जाएगा, ठीक है। अभी देखिए इसको पाँच से काट देंगे दो बार और दो से कट जाएगा बारह बार, और ये चार से कटेगा चार तिया बारह, तो कितना हो जाएगा तीन किलोमीटर। तो ये आपका डिस्टेंस आ गया तीन किलोमीटर। तो जो व्यक्ति शांत जल में पाँच किलोमीटर प्रति घंटा से तैर सकता है, यदि नदी का एक किलोमीटर प्रति घंटा है, है तो एक स्थान से जो दूसरे स्थान पे वो जा रहा था वो जो दूरी है वो तीन किलोमीटर है, ठीक है भाई। चलिए एक और देख लेते हैं इसी टाइप का क्वेश्चन, बिल्कुल मतलब उसी फॉर्मूले से, तो याद भी हो जाएगा, अच्छे समझ में भी आ जाएगा। इसमें बोला जा रहा है कि एक नाविक का शांत जल में वेग छः किलोमीटर प्रति घंटा है तथा धारा के वेग दो किलोमीटर प्रति घंटा है। तो आपको देखिए नाव का वेग पता चल गया, यानी कि चाल पता चल गई, और धारा की चाल पता चल गई, यानी कि एक्स और वाई तो आपको पता चल गया। फिर बोला जा रहा है नदी में नाविक को एक स्थान से बी तक जाने तथा वापस आने में कुल चार घंटे तीस मिनट लगते हैं। दूरी ए और बी ज्ञात करिए, आपको दूरी ए और बी ज्ञात करनी है, ठीक है। तो कितना समय लगता है, चार घंटे तीस मिनट। दोस्तों इस चार घंटे तीस मिनट को सबसे पहले किसमें बदल लेंगे, मिनट में बदल लीजिए, क्योंकि इसको या तो घंटे में बदलेंगे या मिनट में बदल लेंगे तो उसको बाद में सभी को घंटे में बदल लेंगे। तो चार घंटे तीस मिनट में कितना होगा, चार घंटे में आपकी दो सौ चालीस मिनट होगी, तीस मिनट ही है तो दो सौ सत्तर मिनट तो आपका टाइम हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए डी बराबर क्या हो जाएगा, टाइम ब्रैकेट एक्स का स्क्वायर माइनस वाई का स्क्वायर और अपॉन में टू एक्स। तो टाइम कितना हो जाएगा दो सौ सत्तर अपॉन में, इसको अब घंटे में बदल लेंगे क्योंकि सभी मिनट को घंटे में बदलेंगे, पहले चार घंटे तो तीस मिनट था तो इनको घंटे में बदलने में प्रॉब्लम होती है, तो दो सौ सत्तर को डिवाइड कर देंगे साठ से। और आपका नाव का चाल कितना है, सिक्स किलोमीटर प्रति घंटा, तो सिक्स का स्क्वायर माइनस टू का स्क्वायर आपका हो जाएगा, अपॉन में टू मल्टीप्लाई सिक्स हो जाएगा। तो फिर कर लीजिए इसको सोल्व, आंसर आ जाएगा आपका, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए इसको डिवाइड कर देंगे हम, सबसे पहले जीरो से जीरो कट हो जाएगी इधर वाली, और इसको कर लेंगे तीन दूनी छः और तीन से कट करेंगे सत्ताईस को नौ बार, तो नौ बटे दो तो ये हो गया, ठीक है। तो नौ बटे दो लिख लेंगे यहाँ पे, छः चंग छत्तीस और दो दूनी चार, तो छत्तीस में चार जाएगा बत्तीस, और नीचे कितना होगा छः दूनी बारह, तो बत्तीस और बारह।
तो कितना हो जाएगा, ये थ्री से ये चला जाएगा आपका चार बार और ये चला जाएगा आठ बार और ये तीन तिया नौ ये चला जाएगा आपका, ठीक है, तीन चौक बारह यानी कि तीन से ही चला जाएगा और चार से बत्तीस जाएगा भाई आठ बार, तीन से नहीं जाएगा चार से आठ बार जाएगा। तो आपका क्या बच गया यहाँ पे, ऊपर तीन बच गया, आठ बच गया और नीचे चार बच गया, तो तीन गुना आठ अपॉन में ये आपका चार कट जाएगा, सॉरी टू बचेगा यहाँ पे केवल, तो तीन गुना आठ अपॉन में दो आपको हो जाएगा, तो चौबीस बटे दो यानी कि बारह किलोमीटर की डिस्टेंस ही हो जाएगी। I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। तो दोस्तों आज की वीडियो को यहीं पे रखते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, समझ में आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए, घंटी का आइकन को ऑन करिए ताकि आगे आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और आप टेलीग्राम को ज्वाइन करके वहाँ से सारी पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम पे जाके टॉपिक स्टडी सर्च करके आप मुझे वहाँ पे ज्वाइन करके जो भी आपको पीडीएफ डाउनलोड करनी है सभी वीडियो की पीडीएफ आपको वहाँ पे मिल जाती है। इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पे आप फॉलो कर सकते हैं। अगर आप मेरे को फॉलो करना चाहते हैं इंस्टाग्राम पे, वहाँ पे कुछ भी आप मेरे से पूछ सकते हैं तो Saurabhmalik17 के नाम सर्च करके आप फॉलो कर सकते हैं। फेसबुक पे भी आप मुझे Saurabh Malik के नाम से सर्च कर सकते हैं। दोस्तों Unacademy का प्लस कोर्स है, अगर आप लेना चाहते हैं इसको, कोई भी डाउट है मैं वहाँ पे लाइव पढ़ा रहा हूँ, तो आप इस व्हाट्सअप नंबर पे मुझे मैसेज करके कुछ भी पूछ सकते हैं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।